जहीं दोस्तों तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जारखन के टॉप 10 डेम्स के बारे में नमबर 10 तेनु घाट डेम बोकारो जीले के पेटरवार ब्लोक में तेनु घाट में दामोदर नदी में इस्तित है इस डेम के हाइट 25 मीटर यानि 180 फीट और लंबाई 5000 मीटर यानि 5 किलो मेटर है यह डेम बोकारो इस्टिल सिटी प्लांट और बोकारो इंडेस्टरियल एरिया में पानी सफलाई के लिए बनाया गया है नमबर नाइन गरगा डेम गरगा डेम बोकारों से 12 किलोमेटर दूर गरगा नदी में इस्तित है और दोस्तों यह बहुत ही परसित पिकनिक अस्थलों में से एक है गरगा डेम के पास पिकनिक मनाने के लिए बोकारों के अलावा विभिन जीलों के लोग पिकनिक मनाने के लि यह डेम बहुत ही पहाडियों से खीर कर बना हुआ है जो परेटोकों को बहुत ही आकरशित करता है दोस्तों यहाँ पर मोटर वोटिंग और पेरा सेलिंग की भी सुविधा है नमबर सेवन कोनार डेम यह जर्खन राईज में हजारी बांक जीले में दामोदर नदी पर एक सहायक नदी कोनार नदी पर बनाया गया है इस जगा में प्राकृतिक सुन्दरता है और इसे एक मनुरंजन अस्थल के रुप में बनाया गया है इसकी उचाई 48.7 मीटर यानि 160 फीट और लंबाई 4553 मीटर यानि लगभग 4.5 किलो मेटर का है नमबर सिक्स पतरातु डेम पतरातु डेम रामगर से 30 किलो मेटर पस्चिम में पतरातु थर्मल पावर स्टेशन को पानी की आपूरती के उद्देश से इस बांध को बनाया गया है यह एक सुन्दर परियटक अस्थलों में से एक है और पूरे साल खास करके ठंडा के मोसम में यहां बड़ी संख्या में लोग पिकनिक के लिए आते हैं यह डेम पहारियों पर बने स्प्रिंग जैसे रोड के कारण बहुत ही सुन्दर द्रिश प्रस्तुत करता है अता यह डेम राची से 40 किलोमेटर दूर इस्तित है नमबर फाइब मसान जोर डेम मसान जोर डेम दूमका के पास मयुराक्षी नदी पर एक जलविदुद बनाने वाला बांध है जिसे कनाडा बांध भी कहा जाता है दोस्तो क्या आपको पता है 1905 में कनाडा के विदेश मंतरी लेस्टर भी पियर्शन ने इसका उधगाटन किया था इस डेम की हुँचाई 47.25 मिटर यानि 155 फीट और लंबाई 616.58 मिटर है अता या दुमका जीले में इस्तित एक फेमस पिकनिक अस्थलों में से एक है या डेम दुमका से करीब 31 किलोमेटर दूर इस्तित है या डेम पहाडियों और जंगलों से घिरा हुआ है जिसे डेम का बहुत ही सुन्दर व्यू दिखता है नमबर फोर तिलया डेम यह कोडरमा जिले में बराकर नदी पर दामोदर घाटी निगम यानि डीबीसी दोवारा बनाया गया पहला बांध और हाइड्रो इलेक्टरिक पाउर स्टेशन है यह बांध बारोसो फीट लंबा और 99 फीट उंचा एक सुन्दर जलासय के साथ इस्तित है इस डेम को बार को नियंतरित करने के मुख्य उद्देश से बनाया गया था इस डेम में महजूद हाइड्रो इलेक्टरिक पाउर स्टेशन 40 मेगावाट का बिजली प्रोड्यूस करता है काके रोड पर राची रेलवे स्टेशन से 8 किलोमेटर दूर इस्तित है यह डेम आसपास के छेतर में सहर की लगबग आधी आबादी को पीने योगी पानी की आपूर्ती करता है यहां आप ओटो रिक्सा और अइन अस्थानिय रूप से उपलब्ध सार्वजनिक वाहन के मध्यम से आसानी से पहुँचा जा सकता है नमबर टू पंचेत डेम जारखंड में धनबाद जिले के पंचेत में दामदर नदी पर बनाया गया है पंचेत डेम डिविसी के पहले चरण के अंतरगत आने वाले चार बहुँद्यसिय बांधों में से चोथा है यह डेम 1969 में उदगाटन किया गया था पंचेत डेम जीटी रोड पर चिरकुंडा से 9 किलोमेटर की दूरी पर और धनबाद से 45 और आशन सोल से 20 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है बांध की प्रिष्ट भुमी पंचेत पहाडी है जो इस जगह को विशेश रूप से क्रिस्मस और नए साल के दिनों में यात्रियों के लिए एक महान पिकनिक अस्थल बनाती है इस डेम की कुलूँचाई 45 मीटर और लंबाई 6777 मीटर यानि लगभग 6.7 किलोमीटर है नंबर 1 THAN डैम मैथन का नाम माई का आस्थान से लिया गया है जिसका अर्थ है हिंदु देवी माग कल्यानी स्वरी का आस्थान कल्यानी स्वरी का मंदीर बढाकर नदी के तट पर ही डैम के पास में ही इस्थित है मैथन डेम धनबाद से लगभग 48 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित है यह दामोदर घाटी निगम यानि DVC द्वारा वर्ष 1948 में पहले बनाया गया था यह बांध लगभग 4790 यानि 4.7 किलोमेटर लंबा और लगभग 50 मीटर यानि 165 फीट उचा है इस डेम को विशेश रूप से बाढ़ नियंतरन के लिए बनाया गया था और यह डेम 60,000 किलोवाट एलेक्टरिक पावर प्रोडूस करता है और दोस्तों क्या आपको पता है यह डेम पुरे दक्षिन पुर्व एसिया में पहला अंडरगराउंड पावर स्टेशन है आप जील पर दोस्तों और परिवारों के साथ नोका विहार का लाब उठा सकते हैं अता यह टूरिस्ट के लिए पिकनिक मनाने के लिए बहुत ही बढ़िया परियाटक अस्थल है और आप पास में ही मा देवी कल्यानी सुवारी के प्राचिन मंदिर के दर्सन भी कर सकते हैं अता यहाँ पर वेस्ट बेंगल और जारखंड से बहुत ही बढ़ी संख्या में परियाटक पिकनिक मनाने के लिए और घुमने आते हैं तो दोस्तों कैसी लगी आपको यह वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर कर दें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद